हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे CRM का आपका टेस्ट नंबर 12 है। अगर आप इसे पीछे का नहीं लगाए हैं तो लगा लीजिएगा, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, और इसे आपको टेस्ट के रूप में लगाना है और आप अपना मार्क्स जरूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन है आपका कि awareness created about the product price comma its feature comma its ability etc comes under which market category. तो ये किस मार्केट कैटेगरी के अंदर आता है आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि प्रमोशन के अंतर्गत ये आता है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सॉल्यूशन देख लेते हैं हम लोग। देखिए अभी तक तो हम आपको सिर्फ इसका फुल फॉर्म बताते हैं कि 4 P's क्या होता है, इसके बारे में आज हम पूरा डिटेल बता देते हैं ताकि कोई भी क्वेश्चन आए तो आपसे छूट ना पाए। मार्केट मिक्स में क्या होता है यहाँ देख लीजिए। In this company promote its product और brand in the market. Market में क्या करता है, मार्केट मिक्स में क्या होता है कि जो भी कंपनी है वो क्या करता है, अपने प्रोडक्ट को और अपने ब्रांड को क्या करता है, प्रमोट करता है। दूसरी बात ये डिस्क्राइब करता है किसका, तो 4P को डिस्क्राइब करता है और इसको आपको पूरे अच्छे से समझ लेना है। 4P में क्या आता है कि सबसे पहले बात आपको प्रोडक्ट होना चाहिए मार्केट में बेचने के लिए। दूसरी बात आपके पास क्या होना चाहिए कि उस प्रोडक्ट का प्राइस होना चाहिए कि कैसा प्रोडक्ट है, उसका कितना प्राइस रखे हैं। तीसरी बात उसका प्लेस आपको पता होना चाहिए कि किस टाइप के प्रोडक्ट है, ये कहाँ बिक सकता है, किस रीजन में। चौथी बात क्या है कि अगर ये सब कुछ आपके पास अवेलेबल है तो अब आप उसका प्रमोशन कर सकते हैं। तो देखिए प्रोडक्ट में आपका क्या क्या आ जाएगा कि उसका फीचर क्या है, उसका क्वालिटी क्या है, वो कैसा मतलब किस ब्रांड का है, उसके बाद उसका पैकेजिंग कैसा है, उसमें आप कैसा सर्विस दे रहे हैं उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग, और लास्ट में उसका वारंटी आप क्या रखे हुए हैं। समझ गए। तो ये आ जाएगा आपका प्रोडक्ट के, मतलब प्रोडक्ट के अंदर आ जाएगा। दूसरी बात क्या है आपका यहाँ पे कि प्राइस है, तो प्राइस के अंदर क्या आ जाएगा, जैसे कि उसके अंदर आप कितना डिस्काउंट दे रहे हैं, उसका पेमेंट टर्म क्या है, उसका प्राइसिंग स्ट्रेटजी क्या है, उसका एलिवेंस क्या है, तो ये सब आ जाएगा आपका प्राइस में आ जाएगा। प्लेस में क्या आ जाएगा कि रीजन एरिया, कि वो कहाँ पे आप प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, तो आपका चैनल हो जाएगा। मार्केट कवरेज हो जाएगा कि आप कितना मार्केट को कवर कर रहे हैं। उसके बाद आपका लोकेशन हो जाएगा, इन्वेंट्री हो जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन हो जाएगा, ये सब हो जाएगा। ठीक है। अगला आपका आ गया प्रमोशन। देखिए प्रमोशन में क्या आ जाएगा, जैसे कि आप प्रमोशन कैसे करते हैं किसी भी प्रोडक्ट का, तो सेल्स प्रमोशन करते हैं, एडवर्टाइजमेंट के द्वारा करते हैं, बड़े बड़े बोर्ड लगा के करते हैं, देखते हैं ना बड़े बड़े बोर्ड लगा रहता है चौक सब पे, ठीक है। उसके बाद पब्लिक रिलेशन के माध्यम से भी कर सकते हैं और डायरेक्ट मार्केटिंग के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। समझ गए बातों को। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए आपको अगला क्वेश्चन बताने से पहले हम एक सेकेंड का आपका टाइम लेंगे और ये आप देख लीजिए। अगर अभी तक आप इससे रिवीजन नहीं कर रहे हैं तो आप इससे रिवीजन जरूर कीजिए, आपको इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे देंगे और आप लोगों का इसके रिगार्डिंग जो फीडबैक है वो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। इतना अच्छा है कि जितने भी लोग लिए हैं सबका पॉजिटिव फीडबैक है और बहुत अच्छा फीडबैक है। तो आप भी इसे रिवीजन जरूर कीजिए। अगर आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है डाउनलोड करने में तो आप हमें वहाँ पर मेल आईडी दिया उस पर मेल भी कर सकते हैं, या तो फिर आप कमेंट बॉक्स में भी हमें बता सकते हैं, हम आपको पूरा हेल्प करेंगे।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि which of the following market concept concentrate on achieving high production efficiency, low cost and mass distribution. तो मतलब कौन से कंसेप्ट में जो होता है ये लो कॉस्ट पे मास प्रोडक्शन होता है या मास डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो ये आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, प्रोडक्शन कंसेप्ट में होता है। प्रोडक्शन कंसेप्ट में क्या होता है ना कि मतलब कम कॉस्ट पे, मतलब सस्ते दाम पे ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को प्रोड्यूस करना। इसके बारे में थोड़ा सॉल्यूशन देख लीजिए। देखिए आपका ऑप्शन तो सी हो जाएगा इसका, यानी कि प्रोडक्शन कंसेप्ट हो जाएगा। ये एक ऐसा कंसेप्ट है तो ओल्डेस्ट कंसेप्ट है इन बिजनेस के अंदर। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रोडक्शन कंसेप्ट जो है किस टाइप के कंसेप्ट है, ओल्डेस्ट है या मॉडर्न है, तो आपको आंसर क्या देना है कि ये एक ओल्डेस्ट कंसेप्ट है। दूसरी पॉइंट इसमें क्या है कि it means consumer prefer the product widely and inexpensive. मतलब क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट को कंज्यूमर खरीदना चाहता है लेकिन सस्ते में खरीदना चाहता है, इनएक्सपेंसिव में। और तीसरा पॉइंट इसमें क्या है कि this concept achieving the high production at low cost, मतलब सस्ते दाम पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करना और मास डिस्ट्रीब्यूशन करना, मतलब ज़्यादा दूर तक और ज़्यादा इसको बेचना। उसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट है इसमें कि this concept use company, मतलब कंपनी के द्वारा ये कंसेप्ट किस लिए यूज किया जाता है, तो वांट एक्सपेंड मार्केट, मतलब उसका मन होता है कि मार्केट को अपने बहुत बड़ा बनाना है उस कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आपका 3 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि ब्लैक मनी is. तो ब्लैक मनी क्या होता है आपको बताना है। देखिए आपको पता है कि ब्लैक मनी वो मनी होता है जिसके ऊपर सरकार को टैक्स नहीं दिया गया हो। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा कि income on which payment of tax is usually evaded, मतलब नहीं दिया गया हो, टाल दिया गया हो। ये दो तरीके से होता है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सॉल्यूशन आप देख लीजिए। देखिए इसमें जो होता है ब्लैक मनी, पहली बात कि वो मनी होता है जिसके ऊपर सरकार को कोई भी टैक्स नहीं मिला है। वो तो एक लीगल तरीके से भी हो सकता है और इलीगल तरीके का भी वो इनकम हो सकता है। लीगल तरीके में कौन सा इनकम आ जाएगा कि the income earn do not reveal their whole income for tax purpose. मतलब क्या कि बहुत लोग को देखते हैं ना जो कमाते हैं वो पूरा का पूरा सरकार को नहीं बताते कि हम कितना कमाते हैं, हालांकि वो लीगल तरीके से कमाते रहते हैं लेकिन फिर भी सरकार को नहीं बताते अपने टैक्स को छुपाने के लिए। दूसरा क्या हो जाएगा आपका इलीगल तरीका हो जाएगा। इलीगल तरीका जैसे कि आपका स्मगलिंग हो गया, ठीक है, ब्लैक मार्केटिंग हो गया, sale of product at higher price हो गया, तो ये सब किस में आ जाएगा, तो इलीगल में आ जाएगा। जैसे कि बहुत सारे जो दुकानदार है उसको देखिए कि क्या करते हैं ना, प्रोडक्ट जिस समय में सस्ता रहता है उस समय उसको छुपा के रख लेता है और बाद में जब प्रोडक्ट का क्राइसिस हो जाता है यानी कि महंगा होता है तब निकाल करके उसको महंगे दाम पे बेचता है। तो वो भी किस में आएगा, तो इलीगल मार्केटिंग के अंदर ही आता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए।
देखिए आपका अगला क्वेश्चन है 4 नंबर। 4 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following buying practice consist of purchasing from minimum possible source. Minimum possible source यहाँ कहने का मतलब है कि एक ऐसा कस्टमर या ऐसा कंज्यूमर जो क्या करता है ना, मिनिमम नंबर ऑफ सप्लायर से अपना प्रोडक्ट लेता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, कंसंट्रेटेड बाइंग में होता है। मान लीजिए कि यहाँ पे कोई भी कस्टमर है या कंज्यूमर है, तो ये जो है अपना फिक्स किया हुआ है कि हम इस मतलब 2-3 दुकानदार से ही अपना सामान लेंगे, मतलब फिक्स नंबर ऑफ सप्लायर से लेंगे, मिनिमम नंबर ऑफ सप्लायर से लेंगे। दूसरा इसमें आते इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। इसमें आपका दूसरा मतलब ऑप्शन जो है डिवर्सिफाइड जो है, इसमें क्या होता है ना कि इसके उल्टा होता है। इसमें जो भी यहाँ पे मान लीजिए कि कोई भी आपका यहाँ पे कस्टमर है या मतलब जैसे कि जो भी कोई कंज्यूमर है, मतलब जो कुछ भी है बायर है, तो ये क्या करता है ना कि ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ सप्लायर से अपना सामान खरीदता है, मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ सप्लायर से जितना पॉसिबल हो सके उतना से जब अभी अपना सामान खरीदेंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे, तो डिवर्सिफाइड बाइंग बोल देंगे। समझ गए बातों को। यहाँ पे एक और है देख लीजिए, स्पेकुलेटिव बाइंग देख लीजिए। इसमें क्या होता है ना कि जो अपना रूटीन का सामान होता है, जैसे कि आप डेली बेसिस पे जो सामान खरीदते हैं उसका इसमें यूज किया जाता है, मतलब वो सामान जो खरीदारी करते हैं वो इसमें आ जाएगा, स्पेकुलेटिव बाइंग में आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आपका अगला क्वेश्चन है 5 नंबर। 5 नंबर क्वेश्चन क्या करे, अच्छा से समझिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि payment bank are different from other commercial bank in the following way. मतलब पेमेंट बैंक जो भी है अभी, मतलब डिजिटल जो पेमेंट बैंक है वो कमर्शियल बैंक से डिफरेंट कैसे है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। आप अपना भी आंसर सेलेक्ट करते रहिएगा, उसके बाद मेरा आंसर देखिएगा। देखिए इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, accept deposit, provide payment and remittance service, distribute third party financial product but not allow to lend और इशू the card. मतलब पेमेंट बैंक जो होता है ये एक्सेप्ट तो कर लेता है डिपॉजिट, समझ गए बातों को, और प्रोवाइड भी करता है पेमेंट, लेकिन ये किसी भी तरह का कार्ड इशू नहीं कर सकता है और ना तो ये किसी को लोन दे सकता है, उधार नहीं दे सकता है। इसके बारे में थोड़ा सोल्यूशन आप देख लीजिए। देखिए सबसे पहले बात आपको यहाँ पे क्लियर रहना चाहिए ये चीज़ें। इसका आंसर तो आपका ये हो जाए कि एक्सेप्ट डिपॉजिट, मतलब डिपॉजिट को एक्सेप्ट करता है, provide payment and remittance service, distribute third party finance product but not are allow, मतलब ये अलाउ नहीं करता है, जैसे कि कोई कार्ड इशू करने के लिए या उधार देने के लिए अलाउ नहीं करता है। अगर हम पेमेंट बैंक के आपको एग्जांपल दे तो कौन कौन हो जाएगा, जैसे कि आपका एयरटेल पेमेंट बैंक हो जाएगा, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक हो जाएगा, तो ये सब आपका पेमेंट बैंक का एग्जाम्पल हो जाएगा। दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर रहना चाहिए। पेमेंट बैंक के लिए मैं यहाँ लिखा हूँ, देखिए इसमें क्या होता है कि डिपॉजिट अप टू 1 लाख, आप 1 लाख तक इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं, जबकि कमर्शियल बैंक में कोई लिमिट नहीं होता, आपको जितना मर्जी है जितना पैसा आप कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है कि नो मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड, जो भी पेमेंट बैंक है उसमें मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन आपका कमर्शियल बैंक है इसमें मिनिमम बैलेंस रिक्वायरमेंट होता है, ताकि अगर आप किसी भी तरह की गलती करते, इनएक्टिविटी करते हैं तो आपके ऊपर पेनाल्टी लगाया जाएगा और आपसे पैसा काटा जाएगा। अगला पॉइंट है आपका कि NRI not accepted, मतलब जो पेमेंट बैंक जो होता है वो क्या करता है, एनआरआई को एक्सेप्ट नहीं करता है, जबकि कमर्शियल बैंक में ऐसा नहीं है, वो एनआरआई को भी एक्सेप्ट करते हैं, मतलब कमर्शियल बैंक है वो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आपका अगला छठा नंबर क्वेश्चन है और बहुत VVI question है, अच्छा से देखिए इसको। देखिए क्या कह रहा है कि Nicosia model of a consumer behaviour is divided into 4 major fields. मतलब कितने मेजर फील्ड में डिवाइड है आपको ये भी याद रखना है कि ये 4 फील्ड में डिवाइड है। Which of the following is third field under this model, मतलब तीसरा फील्ड जो है ये कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि एक्ट ऑफ परचेज जो हो जाएगा ये आपका इसका तीसरा फील्ड हो जाएगा। लेकिन इस चारों फील्ड के बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। देखिए सबसे पहली बात क्या है कि निकोसिया जो है, निकोसिया मॉडल, इसके अंदर 4 गो फील्ड आता है, ये आपको याद रखना है। दूसरी बात कि पहला फील्ड कौन सा आता है, तो फार्म एंड कंज्यूमर एट्रीब्यूट्स जो होता है ये दूसरा फील्ड होता है। इसमें क्या काम होता है कि deals with the marketing environment and consumer behaviour. Marketing environment का मतलब ये हो गया कि मार्केट के अंदर अभी क्या क्या चल रहा है, किस प्रोडक्ट का अपर चल रहा है शेयर, किसका लोअर चल रहा है, ये सब मार्केट इन्वायरमेंट के अंदर हो गया। कंज्यूमर बिहेवियर का मतलब कि उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कंज्यूमर का फीडबैक कैसा है, बिहेवियर कैसा है, कैसा फीडबैक दे रहा है, कैसा खरीदना पसंद कर रहा है, ये सब हो गया आपका कंज्यूमर बिहेवियर में। इसका दूसरा निकोसिया मॉडल का जो दूसरा पॉइंट हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा सर्च एंड इवेल्युएशन हो जाएगा। सर्च इवेल्युएशन के अंदर क्या होता है, in this firm has to motivate the consumer to buy its brand. मतलब इसमें क्या करते हैं ना, जो भी कंपनी है या फार्म है वो कंज्यूमर को मोटिवेट करता है किसके रिगार्डिंग, कि आप मेरे ब्रांड और मेरा प्रोडक्ट आप खरीदिए। ये हो जाएगा आपका सर्च इवेल्युएशन में। तीसरा आपका हो जाएगा एक्ट ऑफ परचेज होगा। देखिए एक्ट ऑफ परचेज में क्या होता है कि अगर कंपनी है तो उसका उद्देश्य क्या है कि हमारा सामान कोई भी कस्टमर है वो परचेज करे, तो एक्ट ऑफ परचेज में हो जाएगा that is purchase a product as a request of motivation, यानी कि रिजल्ट ऑफ मोटिवेशन। मतलब उसके लिए क्या होता है कि वो मोटिवेशन का एक रिजल्ट होता है किसी भी कंपनी के लिए, जितना उसका सामान बिकता है वो। और सबसे लास्ट में क्या होता है तो आपका फीडबैक होता है। किसी भी चीज़ का सबसे लास्ट होता है वो फीडबैक होता है। जैसे कोई भी कंपनी अपना प्रोडक्ट बनाए, उसके बाद बेचा, कस्टमर तक गया, कस्टमर जो उसका फीडबैक देगा वही लास्ट होता है, ठीक है। तो फीडबैक सबसे लास्ट में होता है, जिसको कंपनी के द्वारा क्या किया जाता है कि एनालाइज किया जाता है कंपनी या फर्म के द्वारा, और उसके बाद क्या किया जाता है कि देखा जाता है कि आपके प्रोडक्ट में क्या कमी है, क्या ज़्यादा है, उन सब चीज़ों को सुधार करके अच्छा बनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आपका अगला क्वेश्चन है 7 नंबर। क्या कह रहा है 7 नंबर क्वेश्चन कि dash dash classify the market into segment based upon the demographic attributes such as age, gender, income, occupation, religion, race and social class हो गया। इस सब के बेसिस पे जो मतलब क्लासीफाई होता है उसको हम क्या बोलते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन बोलते हैं। डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन में क्या होता है कि हम किसके बेसिस पे उसको हम एट्रीब्यूट करते हैं, यानी कि सेगमेंट करते हैं, तो एज के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे, इनकम के बेसिस पे, ऑक्यूपेशन, रिलीजन्स, रेस और मतलब सोशल क्लास के बेसिस पे हम इसको अलग करते हैं। सबसे पहली बात आप ये चीज़ सुन लीजिए कि यहाँ पे चारों जो ऑप्शन है ना, इसमें से सभी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आप सोल्यूशन देख लीजिए। देखिए यहाँ पे सबसे पहली बात है कि हम यहाँ पे अगर मार्केट सेगमेंटेशन की बात करें तो market segmentation is a strategy in which a large homogeneous market is divided into a small homogeneous market like, अब ये सब आ गया, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पे समझ देखिए, सपोज कीजिए एक मॉल है, यहाँ पे क्या है, एक मॉल है। अब इस मॉल के अंदर मान लीजिए कि सभी तरह के कपड़ा मिलता है, मेल के लिए, फीमेल के लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, सबके लिए मिलता है। तो ये आप मॉल के अंदर आ गए, आपको कपड़ा खरीदना है। अब इस मॉल के अंदर जाइएगा तो छोटा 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 दुकान बना हुआ है, ठीक है, ऐसे दुकान बना हुआ है। अब यहाँ पे हुआ क्या, सपोज कीजिए ये दुकान, ये पूरा का पूरा मॉल है, तो इसके अंदर हेट्रोजीनियस पड़ा हुआ है सब कुछ, लेकिन पूरा मॉल के, अब अगर पूरा मॉल के नजरिए से देखिएगा तब, लेकिन अगर एक शॉप के ऊपर जाएगा जहाँ पे आपको फीमेल का सिर्फ मिल रहा है, यहाँ पे मान लीजिए सिर्फ मेल का मिल रहा है, यहाँ चाइल्ड का मिल रहा है, यहाँ ओल्ड पर्सन के लिए मिल रहा है, समझ गए बातों को। तो अब ये क्या हो गया ना कि छोटा छोटा जो सेगमेंट में डिवाइड कर लिया, तो यहाँ अब आपको होमोजीनियस प्रोडक्ट मिल जाएगा, मतलब यहाँ सिर्फ फीमेल के लिए मिल जाएगा, यहाँ सिर्फ मेल के लिए मिल जाएगा। तो इसको छोटा छोटा टर्म में जो बांट लेते हैं स्मॉल टर्म में, तो वो होमोजीनियस प्रोडक्ट आपको यहाँ पे मिलेगा। तो यही होता है सेगमेंटेशन होता है। चलिए अब अगला पॉइंट देखिए। देखिए आपका अगला तो था इसमें डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन था, इसमें तो हम आपको बता चुके थे इसके बेसिस पे होता है। तो इससे अगला देखिए आप, अगला है आपका कि जियोग्राफिक सेगमेंटेशन होता है। जियोग्राफिक सेगमेंटेशन में क्या होता है कि divide a market into different geographic units, मतलब जियोग्राफिकल यूनिट कहने का मतलब है कि एरिया वाइज आप इसको डिवाइड करिए, जैसे कि आपका नेशन वाइज हो जाएगा, रीजन वाइज हो जाएगा कि किस रीजन में आप प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, उसके बाद आपका स्टेट वाइज हो जाएगा, सिटी वाइज हो गया, नेबरहुड हो जाएगा। मतलब कि आप एक स्पेसिफिक एरिया को देख रहे हैं कि हमें किस एरिया के अकॉर्डिंग करना है प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन, तो वो आ जाएगा आपका जियोग्राफिकल सेगमेंटेशन में आ जाएगा। अगला आपका पॉइंट क्या था कि यानी कि साइकोलॉजिकल सेगमेंटेशन था। इसमें क्या आ जाएगा, जैसे कि आपका लाइफ स्टाइल हो गया, सोशल क्लास हो गया, ठीक है, पर्सनल कैरेक्टर हो गया, तो ये सब किस में आ जाएगा, आपका साइकोलॉजिकल सेगमेंटेशन में आ जाएगा। बिहेवियर सेगमेंटेशन में क्या आ जाएगा, ये भी थोड़ा देख लीजिए आप। देखिए बिहेवियर सेगमेंटेशन में आ जाएगा आपका कि आपका divide a market into groups, मतलब एक ग्रुप्स में आप मार्केट को क्या करें, डिवाइड कर रहे हैं, जहाँ पे क्या कंज्यूमर का कुछ एट्रीब्यूट्स होगा, कंज्यूमर का नॉलेज बेस पे होगा, ठीक है, यानी कि पर्सनल टू प्रोडक्ट होगा, ठीक है, रिस्पॉन्स टू प्रोडक्ट होगा, तो इन सब बेसिस पे होता है। चलिए अगला कि आपका 8 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि AIDA model describe the stage of through which process, मतलब किस प्रोसेस के द्वारा आइडा मॉडल को डिस्क्राइब किया जाता है। तो ये आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, कंज्यूमर हो जाएगा, यानी कि उपभोक्ता हो जाएगा। इसके बारे में इसका फुल फॉर्म और थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। देखिए सबसे पहले बात इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है। आइडा के क्या होता है, तो अटेंशन होता है, ठीक है, उसके बाद इंटरेस्ट होता है, उसके बाद डिजायर होता है, फिर एक्शन होता है। ये इसका ग्राफ एक्चुअली आप अगर प्रीवियस ईयर वीडियो नहीं देखें तो उसको आप देख लीजिएगा, जो मैं कस्टमर रिलेशन का दिया हूँ उसमें मैं बहुत सारा नॉलेज दिया हूँ। पहला जो होता है आपका अटेंशन होता है। अटेंशन में क्या होता है कि सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ इसमें कस्टमर होता है, जो पोटेंशियल भी होता है और एग्जिस्टिंग भी होता है।
उसके बाद आपका नीचे में इंटरेस्ट आ जाता है, उससे नीचे आपका क्या होता है तो डिजायर हो जाता है, उससे नीचे सबसे एक्शन होता है। यहाँ पे इसको होता है क्या मतलब अटेंशन होता है, अटेंशन के बाद आपका इंटरेस्ट हो जाता है, उसके बाद आपका डिजायर हो जाता है, डिजायर के बाद आपका एक्शन हो जाता है। यहाँ पे जो भी कस्टमर होता है, पोटेंशियल होता है और एग्जिस्टेंस होता है, ये बहुत लार्ज नंबर ऑफ में होता है, ठीक है। लेकिन सबसे कम कहाँ पे होता है तो ये होता है आपका एक्शन में होता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा कस्टमर किस में होता है, फनल सिस्टम है, ये आपका फनल सिस्टम है, तो इसमें होता है सबसे ज़्यादा आपका मतलब अटेंशन में होता है। उसके बाद सबसे कम कहाँ होता है तो एक्शन में होता है, ठीक है। यहाँ जो भी कस्टमर एक्शन में आ गया इसके मतलब अब ये रेडी हो गया प्रोडक्ट को बाय करने के लिए, परचेज करने के लिए रेडी हो गया। और यहाँ पे जो भी कस्टमर है ये सब अभी मार्केट के अंदर घूम रहा है, अपने प्रोडक्ट के रिगार्डिंग चीज़ों को सर्च कर रहा है। समझ गए बातों को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए आपका अगला क्वेश्चन है 9 नंबर। 9 नंबर क्वेश्चन का है कि which of the following is not a private sector bank. तो इसमें से प्राइवेट सेक्टर बैंक कौन नहीं है, तो देखिए ए आपका HDFC ये प्राइवेट सेक्टर है, और HSBC ये भी प्राइवेट सेक्टर है, और ICICI ये भी आपका प्राइवेट सेक्टर बैंक है। लेकिन BOD है, BOI है, ये प्राइवेट सेक्टर आपका नहीं, ये गवर्नमेंट है, यानी कि बैंक ऑफ इंडिया है। यहाँ से आप एक चीज़ का फुल फॉर्म याद रखिएगा, ये हम आपको बताते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत लोगों को ये पता नहीं रहता है। जैसे कि कोई भी इंटरनेशनल पेमेंट है अगर बैंक के रिगार्डिंग, तो उसको एक्सेप्ट करने के लिए आपको स्विफ्ट कोड का रिक्वायरमेंट होता है। तो स्विफ्ट का मतलब फुल फॉर्म क्या होता है ये आप याद रखिए। इसका फुल फॉर्म हो जाएगा आपका society for world wide inter bank financial telecommunication होता है। इसको आपको याद रखना है अच्छे से। जैसे कि आपका IFC code का जरूरत होता है नेशनल पेमेंट के लिए, उसी तरह से इसका जरूरत होता है आपका इंटरनेशनल पेमेंट को एक्सेप्ट करने के लिए। और यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया जो एक गवर्नमेंट बैंक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका 10 नंबर है, under the theory of buying behaviour the stage where the information are proceed and understood. मतलब ऐसा कौन सा मतलब स्टेज है जहाँ पे क्या किया जाता है कि बाइंग बिहेवियर के दौरान उसको क्या कहते हैं, प्रोसीड भी किया जाता है और अंडरस्टूड मतलब समझा भी जाता है। तो आपका ऑप्शन इसमें बी हो जाएगा, कॉम्प्रीहेंशन में होता है। ऐसा कहाँ पे होता है, कॉम्प्रीहेंशन स्टेज में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है आपका 11 नंबर। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है कि dumping related to the sales of, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन इसमें बी हो जाएगा, ठीक है। यानी कि product discontinue in the home market sold to a foreign market. मतलब इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए सपोज कीजिए दो कंट्री है यहाँ पे, ठीक है, अगर दोनों कंट्री के बीच में अगर किसी ट्रेड के रिगार्डिंग अगर कोई वार हो गया, तो सपोज कीजिए यहाँ पे इंडिया है और यहाँ पे चाइना है। कई बार चाइना ऐसा काम करता है कि इसके देश में जो चीज़ें मैन्युफैक्चर होता है उसका बहुत सस्ते दाम पे कहाँ इंडिया में ला करके बेचता है। क्यों बेचता है? ताकि इंडिया के अंदर जो चीज़ें प्रोडक्शन हो रहा है उसका अच्छा से ना बिक सके, इंडिया का ट्रेड अच्छा ना चल सके। इसीलिए सपोज कीजिए कि यहाँ पे 10 रुपया में सामान को बनाया ना, बनाने का कॉस्ट 10 रुपया लगा, तो इससे भी सस्ता में ला करके यहाँ बेच लेता है कई बार, इसलिए बेच लेता है ना ताकि इंडिया को नीचे कर सके, इसलिए। समझ गए बातों को। तो यहाँ क्या होता है, ये होम मार्केट में ये अपना नहीं बेचता है, यहाँ पे डिसकंटिन्यू कर देता है प्रोडक्ट को, नहीं बेचता, क्योंकि यहाँ पे बेचेगा तो लोग खरीदेगा तो इसको तो कोई प्रॉफिट हो नहीं रहा है, क्योंकि खुद अपने देश में 10 रुपया का बनाया है और अगर कम में बेचेगा तो इसको कोई प्रॉफिट नहीं है, लेकिन दूसरे देश में घाटा लगा के भी इसलिए बेचता है ताकि इसको क्या हो सके ना कि यहाँ के ट्रेड को ही ठप कर सके, इसीलिए ऐसा ही करता है। समझ गए बातों को। तो ये होता है आपका मतलब इंटरनेशनल ट्रेड के रिगार्डिंग ये शब्द होता है। तो इसका आंसर तो हो गया आपका क्या हो गया, ऑप्शन बी हो जाएगा। मतलब क्या कर देता है, प्रोडक्ट को डिसकंटिन्यू कर देता है कहाँ पे, होम मार्केट में, और इसको बेचने कहाँ लगता है तो मतलब जो फॉरेन मार्केट है एक्सपोर्ट वहाँ पे करने लगता है। इसके बारे में एक लाइन सोल्यूशन भी आप देख लीजिए। देखिए जैसे कि यहाँ पे क्या हो गया कि इसका आंसर तो आपका हो जाए कि product discontinue in the home market, home market में नहीं बेचता है और कहाँ पे सोल्ड करने लगता है तो फॉरेन मार्केट में। देखिए डंपिंग जो है आपका मतलब dumping terms use for international market, ये किसके लिए यूज किया जाता है तो इंटरनेशनल मार्केट के लिए यूज किया जाता है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। अगला पॉइंट है आपका it occur when a country export a product at low price, मतलब ये कब होता है जब एक कंट्री दूसरे कंट्री में लो प्राइस पे यानी कि सस्ते दाम पे प्रोडक्ट को भेजने लगता है, एक्सपोर्ट करने लगता है, तब किसके कंपेयर में, तो डोमेस्टिक में जितना उसका प्राइस है उसके कंपेरिजन में भेजने लगता है तब। ये डंपिंग जो आपका शब्द है ये एक तरीके से लीगल है, समझ रहे बातों को ना, ये कोई कम मतलब देश जो है ये कर सकता है, उसके लिए मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन रोकता नहीं है उसको कि आप नहीं कर सकते, क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को क्या पता कि कितने में प्रोडक्ट को बनाया है, तो वो जितना बनाया है वो अपन घाटा लगा के कहीं बेचना चाह रहा है तो बेच सकता है, इसके लिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कोई भी बैंड नहीं लगाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आपका अगला क्वेश्चन है एक 12 नंबर क्वेश्चन। देखिए 12 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है under which of the following stage of a consumer buying process consumer consider the benefits offer by different brand, quality and features of the price। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर ए हो जाएगा, इवेल्युएशन ऑफ अल्टरनेटिव हो जाएगा। देखिए इवेल्युएशन ऑफ अल्टरनेटिव तभी होता है जैसे कि सपोज कीजिए आप मार्केट के अंदर गए, ठीक है, मार्केट के अंदर आप गए किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए और वहाँ पर एक ही ब्रांड का और एक ही प्रोडक्ट अवेलेबल है, तो इसके बारे में आपको सोचने विचारने का कोई मौका नहीं है, आपके अगर लेना है अगर आपको तो आप ले लीजिए डायरेक्ट। लेकिन इसके अल्टरनेटिव में दूसरा प्रोडक्ट अवेलेबल है, आप मार्केट में सामान खरीदने गए और इसके अल्टरनेटिव में दूसरा तीसरा प्रोडक्ट सब अवेलेबल है, तब आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे इसका क्वालिटी देखिएगा, दोनों का कंपेरिजन कीजिएगा कि किसका क्वालिटी अच्छा है, किसका दाम सस्ता है, किसका फीचर अच्छा है, वो सब कुछ देख के तब आप लीजिएगा। तो यही यहाँ पे कह रहा है। तो ये किसमें होता है, आप सब कुछ कब देखते हैं कि उसका क्वालिटी भी देखते हैं, फीचर भी देखते हैं, प्राइस भी देखते हैं, सब देखते हैं आप, मतलब इवेल्युएशन अल्टरनेटिव में देखते हैं जब आपके पास विकल्प जो है अवेलेबल होता है तब, ठीक है।
तो चलिए देखते दोस्तों, आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आप लोगों का जो सपोर्ट है ई बुक के रिगार्डिंग बहुत अच्छा है, हम आपको बार बार इसके लिए thanks बोलना चाहते हैं क्योंकि मैं उसको बहुत मेहनत करके बनाया था और आप लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है। तो मतलब अगर अभी तक आप नहीं लिए हैं तो ले लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे। एक छोटा सा प्राइस रखा गया है क्योंकि काफ़ी सारा इसमें मेहनत किया गया, इसीलिए तो आप उससे रिविजन जरूर कीजिए। कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है, जितना भी हो सकता है उतना हम आपको सपोर्ट करते रहेंगे, एग्जाम तक सपोर्ट करेंगे, इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। जितना हमसे हो सकता है ना हम अपना 100% आपको देते रहेंगे। आप देख रहे हैं ना, मैं एक एक चीज़ को लिख करके आपके लिए लेकर के आता हूँ। क्यों? क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को समझ सके। दोस्तों आपको देखने में 20-25 मिनट लगता है, लेकिन आप विश्वास कीजिए ये 20-25 मिनट का जो आपको वीडियो देते हैं इसको बनाने में हमको 3-3 घंटा लगता है। समझ गए बातों को ना, क्योंकि इस सब चीज़ों को अच्छे से कलेक्ट करना और उसी पॉइंट को लिखना जो आपको सिर्फ समझ में आए, ये मतलब इतना आसान नहीं होता है दोस्तों। कहना तो बहुत आसान होता है, कमेंट बॉक्स में कोई कुछ भी बोल देता है कि आप ये कर लिए वो कर लिए, लेकिन दिक्कत यह है कि वो करना मतलब मुश्किल होता है, लेकिन बोलना बहुत आसान होता है। जिस दिन वो प्लेटफॉर्म पे आके करने लगेंगे ना फिर उनको पता लग जाएगा। लेकिन आप में से बहुत सारे लोग हैं जो इतने अच्छे फीडबैक देते हैं कि मुझे उन्हीं की वजह से मन करता है कि और कितना ज़्यादा आपको सपोर्ट कर सकूँ। समझ गए बातों को। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।